Hello students, welcome to the class. आज का हमारा जो टॉपिक रहने वाला है वो रहेगा electric field intensity due to an electric dipole, है ना। ये टॉपिक हमारा चल रहा था और इसका एक पार्ट हम कर चुके हैं पहले, है ना, एक्सियल लाइन पे electric field intensity due to an electric dipole, ये हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे। और इसका जो हमारे पास पहला पार्ट था वो था एक्सियल लाइन पे। अब मेरे पास बी पार्ट में यहाँ पे डिस्कस करूँगा equatorial line पे, ठीक है। Equatorial लाइन पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू, इलेक्ट्रिक फील्ड intensity क्या रहेगी due to an electric dipole. तो हम एक dipole बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने मान लिया कि यहाँ पे एक नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। दोनों के बीच का डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन हमने पहले ही बताया था कि इलेक्ट्रिक dipole जब होगा तो two A is the distance of separation, ठीक है। अब इससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस हम मान लेते हैं, कोई भी आर डिस्टेंस कह लो या एक्स कह लो, आप जिस हिसाब से जो भी आप रिप्रेजेंटेशन देना चाहो। मैंने मान लिया कि इससे आर डिस्टेंस के ऊपर एक्सियल लाइन पे, equatorial लाइन पे कोई पॉइंट है पी, ठीक है। और इस पॉइंट के ऊपर हम इन दोनों चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या रहेगी वो हम कैलकुलेट करना चाह रहे हैं। तो एक बार मैं इसको मिला देता हूँ, यहाँ से इस पॉइंट को मिला दिया मैंने, ये ट्रायंगल बना लेता हूँ मैं, और यहाँ से ये बना दिया, है ना। अब यहाँ पे हमें पता था कि इस पॉइंट पे जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड intensity यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे कोई पॉजिटिव टेस्ट चार्ज मान के चलेंगे, ठीक है। तो इस पॉइंट पे हम जो चेक कर रहे हैं, इसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड intensity इस पॉइंट पे रहेगी वो देखो ये पॉजिटिव चार्ज है और पॉजिटिव की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस क्या होगी, आउटवर्ड डायरेक्शन में। तो जो इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड intensity रहने वाली है उसकी डायरेक्शन कुछ इस तरह से अपोज करेगा, है ना। और ये नेगेटिव चार्ज है तो इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन की डायरेक्शन कुछ इस तरह से रहेगी, तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड intensity की डायरेक्शन अपनी तरफ़ लेके आएगा ना। तो ये कोशिश करेगा कि इलेक्ट्रिक फ़ील्ड इधर आए और ये कोशिश करेगा कि इलेक्ट्रिक फ़ील्ड इधर जाए, है ना। तो मैंने इसको पॉइंट का नाम देता हूँ कि ये कोई ए पॉइंट है और ये कोई बी पॉइंट है जिसके ऊपर ये चार्ज प्रेजेंट है है ना। तो मैंने दे दिया कि इसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है उसको मैंने नाम दे दिया ई ऑफ़ ए और इसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड यहाँ पे लगने वाला है इंटेंसिटी उसको मैंने नाम दे दिया electric field intensity of B. ठीक है, इतना क्लियर है, समझ में आया यहाँ तक? कोई भी हमने यहाँ पे ऐसा कोई काम नहीं किया जो यहाँ पे साफ़ दिखाई ना दे रहा हो, है ना। तो अब हम थोड़ा सा मैथमेटिकल कैलकुलेशन अब यहाँ पे करेंगे, है ना। फिजिक्स हमने यहाँ पे देख ली क्या हुआ। अब यहाँ पे देखो ये एंगल थीटा है और ये एंगल हमने मान लिया कि ये एंगल थीटा है, दोनों इक्वल है, थीटा एंगल है, ठीक है। यहाँ पे तो यहाँ पे एक मैं ये इसके हॉरिजॉन्टल के कोरस्पॉन्डिंग एक पैरेलल लाइन यहाँ ड्रॉ कर रहा हूँ। अब ये एंगल थीटा है तो इसके कोरस्पॉन्डिंग ये एंगल भी थीटा ही रहेगा। हम्म अब ये वाला एंगल थीटा है तो ये देखो जेड बना रहा है, जेड की आकृति बना रहे हैं यहाँ पे, तो जेड बनाएँगे तो जो इंटरनल एंगल होते हैं वो इक्वल होते हैं, तो ये वाला एंगल भी क्या हो जाएगा, थीटा ही हो जाएगा, है ना, यानी कि सेम रहेंगे दोनों। तो अब रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फ़ील्ड देखो, हमें तो चाहिए इस पी पॉइंट पे टोटल इलेक्ट्रिक फ़ील्ड कितना लग रहा है वो। अब यहाँ एक ए चार ए पे जो चार्ज है उसकी वजह से तो इधर वो चाह रहा है कि ये इधर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लगे, बी पे जो चार्ज है वो इधर लग रहा है। अब दोनों की सेम डायरेक्शन तो ही नहीं, तो हम क्या करना चाहेंगे, इसको ई ऑफ़ ए और ई ऑफ़ बी जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड इंटेंसिटी है ए और बी की वजह से, उसको टू परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स में, देखो मैग्नीट्यूड तो इक्वल हो गया है ना, मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा Q over four pi epsilon naught और आर स्क्वायर, है ना। और आर क्या है, इस पॉइंट की यहाँ से डिस्टेंस और यहाँ से डिस्टेंस दोनों से सेम ही है, ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी R square plus A square, और ये वाली डिस्टेंस भी कितनी हो जाएगी under root R square plus A square, दोनों की डिस्टेंस सेम है, तो दोनों पॉइंट से यहाँ की इस पी पॉइंट की डिस्टेंस सेपरेशन सेम है। तो मैग्नीट्यूड जो है हमारे पास ई ऑफ़ ए का और ई ऑफ़ बी का मैग्नीट्यूड तो सेम ही रहने वाला है, है ना, ठीक है, ये इक्वल है दोनों, तो दोनों इक्वल है, तो ये इसको इधर ले जाने की कोशिश करेगा, ये इधर ले जाने की, यानी कि हमें पता नहीं चल रहा कि किधर लेके जाए। तो हम क्या कर रहे हैं, इसको इसको टू परपेंडिकुलर, दोनों को ही टू परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स में रिजोल्व कर लेंगे। तो रिजोल्व करेंगे तो देखो ई ऑफ बी क्या बन जाएगा, मैं थोड़ा सा अलग डिफरेंट कलर ले लेता हूँ यहाँ पे ताकि वो अलग से दिखे। आ, मैं यहाँ ग्रीन कलर ले रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, ग्रीन ना ले करके येलो ले लेते हैं, ओके।
मैंने क्या किया, ई ऑफ़ बी को टू परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स में रिजोल्व कर लिया, एक तो आ गया इधर और एक हो गया इसका। दो परपेंडिकुलर कंपोनेंट तो यही बनेंगे। जिधर एंगल थीटा बन रहा है उधर क्या होता है, उसके साथ कोस ऑफ़ थीटा का कंपोनेंट आता है। तो ई कोस ऑफ़ थीटा का कंपोनेंट इधर आ गया और इधर आ जाएगा ई साइन ऑफ़ थीटा, ठीक है, या बी कह लो, E of B sine of theta. ऐसे ही जो नीचे ई ऑफ़ ए मेरे पास आ रहा है, इसको भी टू परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स में रिजोल्व कर लेंगे। एक तो आ जाएगा इधर और एक आ जाएगा इसकी साइड में ही। तो थीटा एंगल इधर बना रहा है तो इधर जो कंपोनेंट आएगा ई ऑफ़ ए का, वो आएगा कोस ऑफ़ थीटा का कंपोनेंट, और ये आ जाएगा E of A sine of theta का कंपोनेंट, है ना। हमने देख लिया कि ई ऑफ़ ए और ई ऑफ़ बी का मैग्नीट्यूड बराबर है। तो देखो E of B sine of theta ऊपर की तरफ़ है और ठीक इसके अपोजिट में E of A sine of theta है, है ना, बिल्कुल अपोजिट में। तो हमें पता है, देखो साइन ऑफ़ थीटा, थीटा भी सेम है दोनों के लिए, थीटा भी इक्वल है। तो E of A sine of theta जो होगा वो E of B sine of theta के बराबर हो जाएगा, और दोनों बराबर है और दोनों एक दूसरे के अपोजिट 180 डिग्री पर जा रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, है ना। ये जो Electric field है ये इसको कैंसिल आउट कर देगा, यानी कि जो साइन थीटा का कंपोनेंट होगा उसकी वजह से जो Electric field रहेगा पॉइंट पी पे, उसका जो इफेक्ट रहेगा वो कितना रहेगा, जीरो रहेगा। समझ में आ रहा है ना, ये बात क्लियर है? इसमें कोई कंफ्यूजन मुझे नहीं लग रहा कि कोई किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन है। तो ये कंपोनेंट हो जाएगा मेरे पास जीरो। अब रिजल्टेंट बचेगा मेरे पास, साइन थीटा तो खत्म हो गया, ये वाला कंपोनेंट तो खत्म हो गया, इसकी वजह से कोई Electric field नहीं लगने वाला। अब इस पॉइंट पे resultant electric field E A cos of theta और E A cos cos of theta, E B cos of theta दोनों एक ही डायरेक्शन में है। तो यहाँ पे जो टोटल Electric field होगा वो क्या हो जाएगा, दोनों के सम के बराबर हो जाएगा, E A cos of theta plus E B cos of theta. क्यों, दोनों एक ही डायरेक्शन में है और दोनों Electric field की डायरेक्शन अगर सेम है तो दोनों क्या हो जाएँगे, सम हो जाएँगे। और मैम ने बताया था कि ई ऑफ़ ए का मैग्नीट्यूड ई ऑफ़ बी के मैग्नीट्यूड के बराबर है, कोई भी इसको ई नाम दे देते हैं हम, है ना। तो ई ऑफ़ ए का मैग्नीट्यूड ई ऑफ़ बी के बराबर है, तो E of A cos of theta E of B cos of theta के बराबर हो जाएगा। तो मैं इसको लिख सकता हूँ two times of E cos of theta, कोई भी ई दे दिया हमने इसको नाम, तो ये हो जाएगा रिजल्टेंट जो Electric field रहेगा equatorial line पे वो हो जाएगा two times of E cos of ठीक है, अब को, कोस ऑफ थीटा क्या रहेगा वो देखते हैं। कोस ऑफ थीटा की वैल्यू क्या रहने वाली है। ई का तो मैग्नीट्यूड हमने देख लिया था, ई का मैग्नीट्यूड हमारे पास आ गया था क्या, one over four pi epsilon naught Q over R square, है ना, यही तो था। ई का मैग्नीट्यूड तो मेरे पास ये वाला है कि ई का मैग्नीट्यूड तो ये रहने वाला है। आर क्या है, इस पॉइंट से इस पॉइंट के बीच का डिस्टेंस, चाहे इससे ले लो चाहे ये वाली ले लो। क्यू चार्ज जो है जिससे हम डिस्टेंस निकाल रहे, इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे पी पॉइंट से, वो वाली डिस्टेंस, मतलब under root R square plus A square हो जाएगा ये, है ना। Are they दिया मैंने कोई भी, आप नोटेशन देख के मान लो कैपिटल आर ले लो, तो यहाँ पे कैपिटल आर जो है वो किसके बराबर है, under root R square plus A square के बराबर है, ठीक है, डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन का स्क्वायर। अब कोस ऑफ थीटा क्या होगा, देखो ये वाली ट्रायंगल है, इस वाले एक राइट एंगल ट्रायंगल ले लेते हैं यहाँ से, ये डिस्टेंस है मेरे पास ए, ये डिस्टेंस है मेरे पास आर, ठीक है, और ये इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन होगा ये कैपिटल आर जो है वो R square plus A square के बराबर है। तो हमारे पास कोस ऑफ थीटा, ये वाली ट्रायंगल मैं यहाँ पे हाफ वाला पोर्शन एक बार यहाँ पे लिख रहा हूँ, ये तो है ए, ये है आर, ठीक है, और ये एंगल है मेरे पास थीटा, ये है मेरे पास 90 डिग्री। तो कोस ऑफ थीटा किसके बराबर हो जाएगा, कोस ऑफ थीटा कहाँ से हो जाएगा, मैं इसको कोई नाम देता हूँ। फर्स्ट कोस ऑफ थीटा क्या होता है, हमारे पास ये एक फार्मूला होता है L A L divided by K K A, ठीक है। एल बाई के होता है sine of theta, A by क्या होता है कोस ऑफ थीटा, है ना, हिंदी में है ये। तो लंब आधार और लंब, अगर इंग्लिश में देखें तो क्या है, अ, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल, और क्या बन जाएगा ये, ये बन जाएगा एस, देते हैं सोना, याद रखने की ट्रिक थी ना, ये चांदी, ये बन जाएगा तोल, है ना। सो साइन कोस ऑफ टेन, तो base by hypotenuse, base divided by hypotenuse के बराबर हो जाएगा कोस ऑफ थीटा। हाइपोटेन्यूज क्या हो जाएगा मेरे पास, R square plus A square, base क्या है मेरे पास ए, हाइपोटेन्यूज है मेरे पास आर स्क्वायर प्लस ए। तो कोस ऑफ थीटा की वैल्यू मेरे पास आ गई A divided by under root R square plus A square, और ई की वैल्यू मेरे पास है Q over four pi epsilon naught R square, where R is equal to small R square plus A square का अंडर रूट, है ना। तो मैं ये वाली दोनों वैल्यू उठा करके यहाँ पुट कर रहा हूँ इक्वेशन फर्स्ट में। तो मेरे पास इक्वेशन फर्स्ट जो है वो क्या बन जाएगी, देखो इक्वेशन फर्स्ट की जो वैल्यूज़ हैं वो क्या हो जाएंगी, तो जो equatorial line पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो क्या हो जाएगा? Two times of E E क्या है? Q over four pi epsilon naught R square और cos of theta cos of theta क्या है? A by under root R square plus A square ठीक है? कैपिटल आर की वैल्यू और पुट कर देते हैं। तो ई जो होगा equatorial line पे वो हो जाएगा twice of Q into A divided by four pi epsilon naught R किसके बराबर है? Under root R square plus A square और इसका क्या हो जाएगा? स्क्वायर और multiply one by under root R square plus ना, ये ए है, मैंने यहाँ ही लिख दिया क्यू ए ये वाली वैल्यू बन जाएगी, है ना? और इसको अगर dipole मोमेंट की टर्म में लिखना चाहें तो हमें पता है कि dipole मोमेंट पी जो है, वो two times of Q into A के बराबर होता है। तो equatorial line पे इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा P divided by four pi epsilon naught ये under root R square plus A square का स्क्वायर है तो R square plus A square और ये हो गया इसकी पावर वन बाई टू है ना? अगर रूट हटा दें तो वन बाई टू तो इसकी पावर वन ये हो गया, वन बाई टू ये हो गया तो क्या बन जाएगा मेरे पास? R square plus A square की पावर थ्री बाई टू ठीक है रिजल्टेंट ये वाली वैल्यू मेरे पास। ठीक है पी क्या है यहाँ पे? Dipole moment dipole moment की टर्म में equatorial line के ऊपर हमारे पास जो इलेक्ट्रिक फील्ड intensity की वैल्यू रहेगी, वो ये रहने वाली है। अब वही पहले वाले, जैसे उसमें हमने किया था कि एक केस हो गया when the size when dipole is very small ना dipole की जो लेंथ है, वो वेरी स्मॉल है। तो उस केस में क्या हो जाएगा कि जो हमारे पास ए होगा, उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी? आर से छोटी हो जाएगी, क्योंकि आर क्या है? डिस्टेंस और ए क्या है? Size of the dipole size of the dipole हमारे पास स्मॉल होगा तो ए की वैल्यू स्मॉल हो जाएगी। तो यहाँ पे ई जो है, वो क्या बन जाएगा? P vector divided by four pi epsilon naught R square plus A square जो है वो अप्रोक्सीमेटली इक्वल हो जाएगा आर स्क्वायर के। अंदर बच गया आर स्क्वायर और इसकी पावर हो जाएगी थ्री बाई टू ये कैंसिल आउट हो जाएगा। पी जो इक्विटोरियल पे हो जाएगा वो हो जाएगा P over four pi epsilon naught R cube ठीक है, ये वाली वैल्यू आ जाएगी हमारे पास electric field intensity due to an electric dipole on an equatorial line of an electric dipole ठीक है equatorial line के ऊपर ये वाली वैल्यू हमारे पास आ जाएगी। ठीक है तो ये equatorial line पे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू थी भाई। आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त होता है।